मुटापे का वाहद इलाज बेगर किसी दवाव और एक्सिसाइज के एक घंटे में 500 ग्राम से लेकर एक किलो तक वजन कम किया जाएगा नई टेक्नोलोजी के जरीए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS Slimming and Beauty Clinic में इस इलाज से आपको किसी भी तरह के side effects भी नहीं होंगे कलर इंप्रोव्मेंट पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आपा सकते है SPS Slimming and Beauty Clinic हाइदरबाद Abbots विसाइड अगरवाला स्वीट हाउस स्क्रीन पर दिये गए नंबर्स पर कॉंटाक करे महराश्टरा में 25 डिसमबर से रात के कर्फियू का ऐलान कर दिया किया है महराश्टरा के पालिमानी अमूर के वज़िर अनिल प्रब ने असम्बली में ये ऐलान किया महराश्टरा हुकुमत ने कर्फियू का ऐलान किया कोविट-19 मरीजों की बढ़ती हुई तेदाद के पेशे नज़र सुबह 6 बजे रियास्ट के पालिमानी अमूर के वज़िर अनिल प्रब ने रियास्टी असम्बली में ये ऐलान किया रियास्ट के लिए ने रहनमाना खतूत में ये भी हुकम दिया गया है के रिस्टोरांट, स्पास, जिम, ठेटर और आडिटोरियम को 50 फीसद सलाहियत पर काम करना होगा इन इदारों को अपनी कुल सलाहियत का अलान करना होगा इंडोर शादी की तकरीबात में एक बार में ज्याद से ज्यादा सो शिरका हो सकते हैं और बैरोनी मुखामात के मौमले में ये तिदाद 250 से ज्यादा नहीं हो सकती इसी तरह की पाबंदिया समाजी, सियासी और मजभी प्रोग्रामों पर लागू होंगी इनके अलावा दीगर तकरीबात की सूरत में इंडोर मुखाम की गुझाईश के 50 फीसद से ज्यादा शिरका को इजाज़त दी जाती है जबके आउट डूर इविंट्स के मौमले में हद बैठने की गुझाईश का 25 फीसद है खेलों के प्रोग्रामों में 25 तक हाजरी हो सकती है बंडाल के कुल गुझाईश का रियास्ति हुकुमत ने डिस्टिक डिजास्टर मैनेश्मेंट कमीटियों को भी इख्यार दिया है कि वो अपने मुतलिखा इलाखमी वबाई मर्स के फैलाओ की सुर्टिहाल की बन्याद पर सकत पाबंदिया आइद करे प्रब ने कहा है कि हवाई अड़्ों पर पाबंदियों का फैसला मरकजी हुकुमत करेगी जर्मिन टेन हास्पिटल और्थोपेडिक से मुतालख हर मरीज यहां शिफायाब इनाम्याफता डॉक्टर मीर जवाद जार खान सीनियर और्थोपेडिक सर्जिन अडवान्स ऑपरेशन थेटर आइसी यू डिजिटल एक्सरे लेबरेटरी फीजियो तरपी फार्मसी शेर जाना गैनेकॉलोजिस्ट की खिदमात हासिल वाजबी फीस और मुकमिन सहुलियात से हजारों मुतमईं एम्बलिन से आरासा जर्मिंटन और्थोपेडिक हास्पिटल पिलर नंबर 150 अतापूर हैदर आपने हमारे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो यहां परेट करलर का सबस्क्राइब बटन दिख रहा है उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताजा ताजा अपडेट मिलती रहे